वर्गेकृत आकडों का बहुलक यहां हमने यहां पता लगाया कि ओसतन बच्चों का वजन क्या है यदि हम यह जानना चाहते हैं कि कौन सा वजन सबसे ज्यादा बच्चों का है तो हमें इन आकडों का बहुलक पता करना होगा आप यह जानते हैं कि बहुलक दिये गए आंकडों में से वह मान होता है जो सबसे अधिक बार दोहराया गया होता है वर्गे कृत आंकडों में हम सबसे पहले बहुलक वर्ग की पहचान करते हैं इन आंकडों में वर्ग 40-50 की आवरित्ती सबसे अधिक है अता यह बहुलक वर्ग है हमें इससे यह पता चल पाता है कि आंकडों का बहुलक इसी वर्ग अंतराल के बीच मौजूद है इस प्रकार की इस्थिती में बहुलक सूत्र में मान रखकर ग्याद कर लेते हैं बहुलक ग्याद करने का सूत्र बहुलक बराबर L धन बड़े कोश्टक में F1 रिन F0 बटे दो गुणित F1 रिन F0 रिन F2 कोश्टक बन गुणित H इस सूत्र में L बराबर बहुलक वर्ग की निमनसीमा F0 बराबर बहुलक वर्ग से ठीक पहले की बारंबरता F1 बराबर बहुलक वर्ग की बारंबरता F2 बराबर बहुलक वर्ग के ठीक बात की बारंबरता H बराबर वर्ग अंतराल की माप F1 और F0 में जितना अधिक अंतर होगा बहुलक L से उतना ही बड़ा होगा इसी तरह F2 और F1 में जितना कम अंतर होगा बहुलक L से उतना ही बड़ा होगा और L धन D के करीब होगा अगर यह सोचें कि बहुलक का अधिकतम मान कितना हो सकता है तो हम यह देखेंगे कि इसका अधिकता मान L तथा F1 वा F0 या F2 वा F1 के अंतर D के योग के बराबर होगा यानि बहुलक L और L धन D के बीच होगा उधारण 11 एक उचतर मादमिक शाला के छोटे बड़े बच्चो के वजन के आकड़े नीचे दिये गए है बहुलक वर्ग बराबर 40 से 50 है बहुलक वर्ग की निम सीमा बहुलक वर्ग की निम सीमा L बराबर 40 है बहुलक वर्ग की बारंबारता F1, F1 बराबर 29 बहुलक वर्ग के पहले की बारंबरता F0 बराबर F0 बहुलक वर्ग से ठीक पहले की बारंबरता बाद की बारंबरता बाद की बारंबरता F2 बराबर 6 वर्ग माप H जो है हमारे पास 10 है बहुलक बराबर हम जानते हैं कि बहुलक का जो सूत्र है वह होता है L धन कुष्टक में F1 रिन F0 बटा 2 F1 रिन F0 रिन F2 गुणा H जहां L भहुलक वर्ग की निम्न सीमा L है जो की 40 है भहुलक वर्ग की बारंबरता F1 29 है भहुलक वर्ग के ठीक पहले की बारंबरता F0 जो की 11 है और भहुलक वर्ग के ठीक बात की बारंबरता F2 जो है 6 है और उसी तसे अंत में वर्ग माप H जो है मारे पास 10 है तो सूत्र में इन मानों को रखने पर बहुलक बराबर बराबर एल हमारे 40 धन F1 है हमारे पास F1 29 है F1 29 है रिण F0 11 है बटा 2 गुणा F1 है हमारा 29 कुष्टक बन रिण F0 है हमारे पास 11 रिण F2 जो है हमारे पास 6 है कुष्टक बन गुणा H जो की वर्ग माप है जिसका मान 10 हमने उपर में लिखा है बराबर 40 धन कुष्टक में 29 में से 11 गटाएंगे तो 18 आएंगा 18 बटा उसी तरह से 29 गुणी 2 हमारे पास 15 होगा और रिण 11 और रिण 6 जो है रिण 17 हो जाएंगा कुष्टक बन गुणा 10 बराबर 40 धन 18 बटा अंठावन में से 17 को घटाएंगे तो हमें प्राप्त होंगा 40 गुणित 10 बराबर 18 को 10 से गुणा करेंगे तो 180 बटा 41 करेंगे तो हमारे को प्राप्त होंगा 4.39 किलोग्राम तो 40 में 4.39 किलोग्राम को जब जोडेंगे तो हमारे पास योग आएंगा 44.39 किलोग्राम यहां एल धन डी के करीब है क्योंकि एफ जीरो बड़ा वा एफ टू छोटा है इस प्रकार वर्गी क्रित आकडों का बहुलक ग्याद किया जाता यह बहुलक के आकडे के करीब इस उधारण का हल होगा